सूडान में इस समय गृह युद्ध चल रहा है और वहाँ पर कई भारतीय फंसे हुए हैं। उन्हीं में से एक जयंत केवलानी भोपाल के हैं और उनके एक तरह से वहाँ फंसे होने के कारण परिवार जो है भोपाल में बहुत परेशान है, चिंतित है। उनके पिता, माता और सिस्टर, साथ में उनकी बुआ भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे कि किस तरह से अभी तक प्रोसेस हुआ है, सरकार ने क्या कुछ किया है। उनके पिता से हम बात कर शुरुआत करते हैं। सर, जिस तरह से जयंत वहाँ फंसे हुए हैं, आपको कब जानकारी मिली और क्या जानकारी इस वक्त आपके पास है?
उसने तो हमको बताया नहीं था, हमको तीन दिन के बाद मालूम पड़ा न्यूज़ पेपर पेपर के माध्यम से। तब मैंने उसको फ़ोन किया, भाई तीन दिन हो गए तुमने बताया नहीं हमको, और दो दिन से तुमने बात भी सही तरह से हमसे नहीं की थी। बोला मैं खुद चिंतित हूँ, फिर आपको और ज़्यादा चिंता में डालूँगा, इसलिए नहीं बताया मैंने। और करीब सात चार मार्च को यहाँ से गए थे वो, और बीस अप्रैल को लौटने थे, और चौदह तारीख रात से ही वहाँ पे गृह युद्ध चालू हो गया है, इसलिए वो निकल निकल नहीं पा रहे वहाँ से।
वो सूडान क्यों गए और कब से सूडान में हैं? जैसे आपने कहा मार्च में गए, वो बेसिकली सूडान में रहते हैं कहीं और रहते हैं?
नहीं, रहते तो वो दुबई में है, इंडिया में भी रहते हैं, लेकिन दुबई में हमारा ऑफिस है उनका, वहाँ से वो जाते रहते हैं अफ्रीकी देशों में। तंजानिया में थे पहले, सूडान चार मार्च को गए थे, और हमारा उनका कारोबार है दाल और तुअर का, तुअर की दाल का, उस, उस, उस सिलसिले में गए थे वहाँ पे।
और कितनी एज है जयंत की?
तेईस साल का है।
तो तेईस साल के जयंत हैं और देखिए जिस तरह से बताया कि उन्होंने परिवार को परेशान करने भी उचित नहीं समझा जब वो वहाँ पर फंस गए और इनको न्यूज़पेपर के माध्यम से जानकारी मिल रही है। और अभी क्या हो रहा है, कोई पॉलिटिकल सपोर्ट या किस तरह से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं?
हमने जब हमको मालूम पड़ा तो हमने गुड़िया से अपनी लड़की से बोला कि आप ट्वीट करिए विदेश मंत्रालय में, पीओ में करिए और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री को आप ट्वीट करिए। तो उन्होंने ट्वीट किया, उसके बाद मीडिया के माध्यम से अब सरकार अपना काम कर रही है। हमको पूरा विश्वास है कि भारत के जितने भी लोग फंसे हुए हैं और हमारा बच्चा सब सुरक्षित वापस आ जाएंगे।
और प्रदेश के मुख्यमंत्री को ट्वीट किया, क्या उनसे कोई संवाद हो पाया या कांग्रेस के जो बड़े नेता उनसे कोई संवाद हो पाया?
कांग्रेस के जो नेता हैं माननीय कमलनाथ से हम मिले थे, उनका लेटर विदेश मंत्रालय गया। नरेश ज्ञानचंदानी हमारे क्षेत्र के विधानसभा चुनाव लड़े हुए हैं, वो आए थे हमारे पास सपोर्ट में, सबसे पहले वही आए थे। और रामेश्वर शर्मा विधायक वो भी आए हमारे पास, भगवान दास सबनानी, जितेंद्र डागा पूरा विधायक, सबका सहयोग मिल रहा है।
और जिस तरह से आपने कहा कि मुख्यमंत्री से भी संवाद करने की कोशिश की और एक तरह से उनके प्रतिनिधि के रूप में विधायक यहाँ पर पहुंचे, तो क्या संदेश भेजा उन्होंने?
उन्होंने भेजा हम पूरा सहयोग करेंगे आपका, प्रदेश का एक बच्चा है, हमारा बच्चा है, हम पूरा सहयोग करेंगे।
तो जिस तरह से ये पूरा प्रोसेस शुरू हुआ, ख़ासतौर से एक तरह से चीज़ें सामने आए, फ्रंट पे आए, उसको लेकर सिस्टर का एक रोल रहा। किस तरह से आपने पूरा ट्वीट किया, किस तरह से सरकार को बताया?
अ, मैंने ट्वीट किया था कि है ना अ, मतलब बहुत सारे लोग और मेरा भाई उसके साथ अ, वहाँ फंसे हुए हैं सूडान में और उनको जल्दी से जल्दी वहाँ से निकाला जाए और किसी सेफ़ प्लेस पे पहुँचाया जाए। तो उस दिन तो अ, कोई रिवर्ट नहीं आया था। नेक्स्ट डे से जब है ना मीडिया में और न्यूज़ में ये बात फैली तो अ, बहुत लोगों ने हमारा अ, साथ दिया और पीएम मोदी ने भी नेक्स्ट डे मीटिंग बुलवाई थी जिसमें उन्होंने बोला कि हम सुरक्षित उसको वापस लेके आएँगे।
ये सोशल मीडिया की पावर है हम कह रहे हैं खासतौर से, और जैसे आपने कहा कि जब तक ट्वीट नहीं किया तब तक कुछ एक तरह से कुछ हरकत नहीं हुई। और ये जी।
कुछ भी नहीं था उस टाइम तक तो मतलब न्यूज़ में भी इतना नहीं बता रहे थे कि सूडान में कोई वॉर भी चल रहा है। पेपर में भी सिर्फ है ना दो ऐसे लाइंस में आया था कि बस वॉर चल रहा है तो उससे हमको पता चला था। नहीं तो न्यूज़ में भी पाँच छः दिनों से कुछ भी नहीं था कि वहाँ पे मतलब लोगों को ये भी नहीं जागरूकता थी कि वहाँ पे वॉर भी चल रहा था।
जयंत से कम्युनिकेशन कब हुआ आपका?
कल भी हुआ है, अभी तो वो ठीक है और है ना जैसे कि ईद भी थी कल तो वहाँ पे थोड़ी शांति भी थी। खाने पीने के लिए भी उसके पास थोड़ा बहुत है, कल उसने खाया भी है अच्छे से। पानी की थोड़ी दिक्कत हो गई थी पर फिर भी उन लोगों ने मैनेज किया।
देखिए, आप सिस्टर हैं और चिंता लाजमी है और भाई वहाँ फंसे हुए हैं, क्या कह रहे हैं आपसे? हो सकता है माँ बाप से उतने खुल के चीज़ें नहीं बता रहे होंगे क्योंकि उनको चिंता होगी कि वो परेशान होंगे। बहन से क्या कह रहे हैं भाई?
वो भी यही बोल रहा है कि बस ध्यान रखो घर वालों का, बस। और तो ऐसे कुछ नहीं बता रहा वो।
कितने लोग साथ में हैं जयंत के अभी?
उसके साथ तो दो लोग हैं जो उसके पहचान वाले हैं, बाकी जो उसकी बिल्डिंग में करीब सौ लोग उसके साथ रहते हैं।
ये सारे भारतीय हैं?
हाँ, वो सारे भारतीय हैं।
इंडियन एम्बेसी से किसी तरह का कोई सपोर्ट, जैसे आपने ट्वीट किया उसके बाद प्रोसेस कैसे आगे बढ़े? विदेश मंत्रालय, जैसे आपने कहा कि एक दो दिन तो हरकत नहीं हुई, फिर पीएम ने बैठक भी ली, अभी जो एम्बेसी वहाँ पर है वो कैसे रिएक्ट कर रही है?
अ, वो उसके कांटेक्ट में है, मतलब उन लोगों उनने बताया कि उनका ग्रुप बना हुआ है और वहाँ पे सारी उसकी अपडेट्स आ रही हैं और जल्दी उनको तो बोल दिया है कि जल्दी ही वहाँ से उनको निकालेंगे।
जैसे जयंत तेईस साल के हैं मात्र, ज़्यादा एज है नहीं, और ऐसे में वो छोटी एज में बहुत एक तरह से तरक्की वो कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन जब ऐसे फंस जाते हैं तो इमोशन को कंट्रोल कैसे कर पा रहे हैं? क्योंकि चिंता तो हो रही होगी, रातों की नींद हराम हो रही होगी आपकी खुद की भी।
उसकी हो रही है बट ठीक है अ, सरकार से पूरी उम्मीद है कि वो उसको निकाल लाएँगे जल्दी से जल्दी और विश्वास भी है क्योंकि उनको करना भी पड़ेगा, हमारे देश का बच्चा है तो उनको ज़रूर करना पड़ेगा।
जयंत से जब जैसा आपने कहा कि कल ही आपकी बात हुई, तो क्या कह रहे हैं जयंत आपसे? क्योंकि मोटिवेशन इस वक्त बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि भले वो एक घंटे का कोई फंसा हो या तीन चार दिन से अगर कोई वहाँ पे इन्वॉल्व है, फंसा हुआ है, तो क्या कह रहे हैं, किस तरह से मोटिवेटेड रख रहे हैं खुद को?
वो अ, सबसे बात कर रहा है तो उस वही मतलब सबको देख के ही उसको मोटिवेशन मिल रही
और हमने देखा था कि जैसे मैं पीछे इंटरव्यू सुन रहा था कि वहाँ बिजली भी नहीं थी, खाने की भी किल्लत थी और आपने कहा कि कल ईद थी तो शायद कुछ शांति थी। अभी खाने पीने की क्या स्थिति है?
है। नहीं है उतना खाने को बट जैसे कि है ना थोड़ी सी शांति है तो फिर भी उनको थोड़ा बहुत ऐसे खाने को मिला। कल ईद पे थी तो है ना हर जगह वो लोग वहाँ पे भी मतलब ईद मनाते हैं जैसे कि सूडान में भी तो थोड़ा बहुत उनको राहत मिली है पहले से।
एफर्ट्स की बात करें तो अभी किस तरह की एफर्ट्स वहाँ लग रही है निकालने को लेकर? एम्बेसी वाले क्या कर रहे हैं? जयंत क्या बता रहे हैं आप?
एम्बेस वो ये बता रहे हैं कि है ना उनने ग्रुप एक बनाया है उसका जिसमें बहुत सारे भारतीय और बहुत सारे अन्य भी देशों के जो लोग हैं वो जुड़े हुए हैं और वो लगातार उसके कांटेक्ट में उसको ये तक भी बोल दिया कि है ना कभी भी मतलब उनको वहाँ से निकाल सकते कि वो इतनी तैयारी में रहे कि उनको वहाँ से कभी भी अ, मतलब निकाला जा सकता है। अगर ज़रूरत पड़ी तो एयरलिफ्ट भी कर कर सकते हैं।
कुछ कहना चाहेंगे मोदी जी से, सरकार से, सीएम से?
बस यही है कि अब जितने एफर्ट्स डाल रहे हैं और ज़्यादा एफर्ट्स डालिए उनको जल्दी ले आइए।
तो देखिए इमोशंस हैं जो निकल के बाहर आ रहे हैं। बड़ी बात यह है कि जब सरकारों का इन्वॉल्वमेंट होता है, चीज़ें आगे बढ़ती हैं, तो क्योंकि भारत के बच्चे हैं और भारत के बच्चे को बाहर निकालना सरकार की ड्यूटी भी है। उनकी माता जी हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करेंगे। बेटा इतने दिन से बाहर है, वो तो प्राउड बात है कि वो बिजनेस कर रहे हैं, बाहर हैं, लेकिन जब इस तरह के संकट में फंस रहे हैं तो एक माँ क्या सोच रही है?
माँ तो पहले अगर वो इस संकट में है तो सबसे पहले उसके साथ मेरे साईं जी की शक्ति है कि उसने बहुत उसको संभाला है कि और बहुत उसमें हिम्मत दी है कि वो हमको कमज़ोर पड़ने नहीं दे रहा है। साईं की शक्ति मेरे भगवान की शक्ति है कि उन्होंने उनका साथ दिया और उसके कहते हैं ना फिर बाद में भगवान के रूप में किसी न किसी को भेजते हैं तो मेरे साथ पूरे देश की जनता जुड़ी रही। खुद मोदी जी, शिवराज चौहान जी मतलब जितने भी पार्षद जी थे, कमलनाथ जी, मैं सबका तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने साथ दिया।
उन्होंने साथ दिया और उनका फ़र्ज़ भी है साथ देने का।
हाँ और सारी मीडिया ने भी सपोर्ट किया है। मीडिया ने बहुत सोर्स लगाया है। मैं
आपसे जयंत कुछ कह रहे हैं? आपसे बात कर रहे हैं?
जयंत तो कह रहे मम्मी क्या है, आप ठीक हो? टेंशन मत लो, मैं ठीक हूँ। वो तो बार बार यही कह रहा है। और खाने पीने के लिए बोला है, मम्मी जो है एडजस्ट कर रहे हैं। मतलब ठीक है मतलब
कोई घबराहट, कोई चिंता?
नहीं, मालिक है ना उसके साथ, साईं जी हैं बस, वही कृपा है।
ईश्वर पर पूरा भरोसा है।
पूरा पूरा वो तो दिख ही रहा है ना। और मेरे जो परिवार वालों ने सबने मेरा साथ दिया है, पूरी जो हमारी रिश्तेदारों ने जितने अभी तो वो कम है क्या? वो सबसे ज़्यादा अच्छा है। चिंता किस बात की है?
आप जब बात कर रहे हो तो क्या कह रहे हो जयंत से?
बस ठीक है, वो तो ठीक ही ठीक है, बस बोलता है बात करता है।
आपने कुछ कहा उससे?
हाँ मैंने कहा बस ध्यान रखना अपना, बस।
क्योंकि एज बहुत ज़्यादा नहीं है, तेईस साल का बच्चा है और ऑब्वियस है कि वो अंदर से बहुत मोटिवेटेड भी है, मजबूत भी है।
नहीं है। हाँ मजबूत तो है वो बहुत, मतलब वो अब उसको कोई होगा भी ना तो हमको नहीं बताता है, मतलब वो कर लेता है एडजस्ट। पर लग रहा था कि उसका खाना भी नहीं है, पीना भी नहीं है, इतनी वो वहाँ पे होता जा रहा है तो आगे चल के तो उसको दिक्कत आ रही है ना, इसलिए हमने ये सब ट्वीट किया। और मतलब हमको बस ये लगा था मेरा बच्चा और जो वहाँ पे फंसे हुए हैं सब सुरक्षित घर पहुँच जाए, बस यही लग रहा था। ऐसा नहीं है कि मैं जयू के लिए बोल रही थी, मैंने कहा सब जो पूरे इंडियन है जो भी फंसे हुए हैं वो अपने अपने घर पहुँच जाए, बस।
सूडान तो पहले भी जाते रहे होंगे, आपको ये कब जानकारी लगी कि वो अचानक से फंस गए हैं? न्यूज़ से पता चला या जयंत ने आगे रह के बताया?
नहीं, जयंत ने नहीं बताया, मेरे मिस्टर मतलब जयू के पापा ने ही बताया कि भाई ये ये हो गया। मेरे बेटे ने तो बताया ही नहीं तीन दिन, हमको तो पता चलने ही नहीं दिया कि कुछ हो रहा है ऐसा। मतलब बहुत बड़ी बात है कि उसने हमको नहीं बताई है कि हम परेशान हो जाएंगे। बस ठीक है, अब जो भी हुआ थोड़ा बहुत कष्ट आया, भगव मेरे मालिक ने, प्रभु ने संभाल लिया, बस।
तो माँ है जो कह रही हैं कि देखिए एक हिम्मत होती है और बेटा वहाँ से ढांढस बंधा रहा है कि यहाँ सब ठीक है, सब ठीक हो जाएगा, आप हिम्मत रखें। यानी कि देखिए जो एक शक्ति होती है उसकी वो बात है। और बुआ आई हुई हैं इंदौर से, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि फैमिली का सपोर्ट और जो फैमिली के लोग हैं उनका सपोर्ट। आप इंदौर से आई हैं,
जी हाँ। मैं इंदौर से आई हूँ और दो दिन बाद मैं मैंने पूछा कि पता चला मेरे को जैसे कि ऐसे हुआ है सूडान में, तो मैंने पूछा जय, उसको बोला मैं जयू ठीक हो, भगवान तुम्हारे साथ है, तुम टेंशन बिल्कुल मत करना। तो थोड़ी देर के बाद वो नींद से उठा तो मेरे को वीडियो कॉलिंग करी, बोला था बुआ मैं ठीक हूँ, पर जो मैंने दो दिन हालात देखे हैं, मतलब शनिवार से ये युद्ध चालू हुआ है और बिल्कुल मेरे फ्लैट के सामने से बिल्कुल मैं सब चीज़ें ये देखा हूँ और मैंने सारे वीडियो बनाए थे और मैं आपको भेजूँगा। मैंने बिल्कुल ख़राब से ख़राब सीन अपने आंखों के साथ। मैंने कहा तुमने बताया नहीं हम लोगों को, बोला था कि मैं आपको क्यों परेशान करूं, मैं खुद हिम्मत करके बैठा हुआ हूँ और भगवान मेरे साथ है, कुछ नहीं होगा मेरे को। और हम लोगों को भी वो मतलब हिम्मत बढ़ा रहा था कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने कहा पानी है, खाना है, उसके पास कुछ नहीं भी था तभी भी उसने बोला नहीं आप चिंता मत करो, मेरे पास सब कुछ है, हम एडजस्ट कर लेंगे।
जो बुआ और भतीजे का रिश्ता होता है तो ख़ासतौर से बहुत प्यार होता है उसमें। मुझे लगता है कि माँ से ज़्यादा भतीजे कनेक्ट हो जाते हैं बुआ से। तो कुछ अलग से ऐसी बात कह रहे हैं, जैसे आपने कहा कि उसने वो सब बता दिया जो माँ से भी नहीं कहा।
वो वो मेरे भाई से भी और भाभी से भी उसने नहीं बताया था। तो मैंने पूछा उससे कि मम्मी पापा से तुम्हारी बात हुई है, बात करे? बोला नहीं, मैं मम्मी पापा को ये कुछ नहीं बताऊँ बताया हूँ, वो घबराए घबराएंगे। तो वो मेरे से बात किया तो फिर उसके बाद मेरे को थोड़ा मन को तसल्ली हुई। फिर जब मैंने ट्विटर पे देखा और ये सब चीज़ें सुनी तो मेरे पापा भी रो रहे थे। फिर हमको लग रहा था कि मेरा भी मतलब जो हिम्मत है थोड़ी टूट गई। हमको भी बहुत लग रहा था कि कब जाके हम जाएं भोपाल और सबसे मिले जाके। तो मैं कल शाम को ही आई हूँ, मेरे मिस्टर भी आए हुए।
दामाद जी हैं और सब लोग हमकी अब बस इंतज़ार ही कर रहे हैं और हमको बहुत सबसे उम्मीद यही है कि सरकार उनको सुरक्षित घर लेके आएँगी। हम उनका वेट कर रहे हैं।
तो देखिए, जयंत का इंतज़ार सभी कर रहे हैं और तमाम जो भारतीय सूडान में हैं उनका इंतज़ार किया जा रहा है। पूरा परिवार अपनी तरफ से, चाहे दुआओं की बात हो या सरकार को इन्वॉल्व करने की बात हो, ट्वीट करके चीज़ों को बताने की बात हो, और उम्मीद ये कर रहे हैं कि बहुत जल्दी खुशखबरी वहाँ से मिल सकती है। जैसे हमारी भी जानकारी है कि सूडान से उनको एयरलिफ्ट करने की तैयारी की जा रही है। परिवार परेशान है, लेकिन इस परेशानी में भी जज्बा कायम है कि किसी तरह सुरक्षित जयंत वहाँ से निकलेगा और दुआओं में बहुत असर होता है। जैसे माताजी उनकी कह रही हैं कि उनकी पूरी आस्था है साईं पर और साईं उनके बेटे को बाहर लाएँ, न केवल उनके बेटे को बल्कि तमाम जो भारतीय वहाँ फंसे हुए हैं उनको सुरक्षित वहाँ से निकाला जाएगा। कैमरा पर्सन आशु के साथ Akhilesh S.Solankii, भारत 24, भोपाल।